Hello everyone, आज मैं बनाने जा रही हूँ Odia का एक famous डिश जो बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है। ये मैंने उड़द दाल को चार पाँच घंटे के लिए भिगो के रखा था। अभी मैं इसको मिक्सर जार में डाल के ना एक अच्छा सा पेस्ट बना लूँगी। और देखिए ये मेरा पेस्ट रेडी हो गया। इसमें मैंने कोई पानी वगैरह ऐड नहीं किया था। अभी इसको मैं थोड़ा सा इस तरीके से हाथ से बीट कर लूँगी ताकि ये थोड़ा सा फ्लफ़ी हो जाए। इसको फिर मैं एक घंटे के लिए रेस्ट करूँगी। उसके बाद इधर देखिए मैंने पटेटो को स्टीम कर लिया है। पटेटो को आप लोग कुकर में भी स्टीम कर सकते हैं। और इधर मैंने अपने उड़द दाल के मिक्सर में डाला हींग, जीरा एंड नमक। अपने क्वांटिटी के हिसाब से आप डालना, कितना आपको डालना है। फिर अच्छे से करेंगे मिक्स मिक्स एंड मिक्स। उसके बाद ये फ्राई करने के लिए मिक्सचर रेडी हो गया है। अभी मैंने कढ़ाई में ऑयल डाला और उसमें मैंने थोड़े-थोड़े करके छोटे-छोटे बॉल्स बना के ना उड़द दाल के इस तरीके से पकौड़े बना लूँगी। बहुत ज़्यादा भी फ्राई नहीं करूँगी। उसको मैंने रूम टेम्परेचर वाले पानी में डाल के रखा ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। इधर मैंने दही को इस तरीके से फेंट लिया है। फिर इसमें मैंने पानी डाला। इसके बाद दो ग्रीन चिली और एक पीस अदरक का मैंने अच्छी तरीके से कूट लिया है। इसको मैं डालूँगी मेरे दही के ऊपर। फिर उसके बाद मैंने नमक डाला और थोड़ा सा एक तड़का लगाने के लिए मैंने इधर एक पैन में ऑयल डाला था और उसमें ड्राई रेड चिली और करी पत्ता डाल के इसको मैंने अच्छे से तड़का लगा दिया मेरे दही के ऊपर। और ये फ्लेवरफुल दही मेरा एक्चुअली दही नहीं है, ये छाछ है। छाछ तैयार हो गया और इसमें मैंने अब उड़द दाल के भल्ले को डाल के सोक करके रखूँगी। अभी मैंने पटेटो करी बनाने जा रही हूँ। उधर मैंने कढ़ाई में ऑयल डाल के उसमें मैंने हींग, जीरा एंड थोड़ा सा खड़े गरम मसाला डाल के अच्छे से थोड़ा सा कुक कर लिया। अनियन भी डाल दिया था जो थोड़ी देर के लिए पकाना पड़ता है। उसके बाद मैंने आलू डाल के थोड़ी देर के लिए इस तरीके से चला दिया। नमक डाला, कोरिएंडर पाउडर, क्यूमिन पाउडर, हल्दी पाउडर एंड अच्छे से करूँगी मिक्स मिक्स मिक्स। थोड़ी देर के लिए फ्राई करना है। इसके बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़ी सी दही। फिर दही डाल के भी इसको अच्छे से चला लेना है और उसके बाद क्या करना है, इसको अच्छे से मिक्स करके इसमें पानी डालना है और अच्छी तरीके से इसको उबालना है और कुक करना है। अभी आलू की करी हमारी रेडी हो चुकी है। अभी हम इसको सर्व करेंगे। बड़े ले लेंगे एक प्लेट में जिसमें बहुत ही सुंदर फ्लेवर आ रहा है। और उसके बाद थोड़ी सी ऊपर आप लोग जीरा पाउडर डाल सकते हैं जिसको मैंने अवॉइड किया। उसके ऊपर आलू दम एंड चॉप्ड अनियन डाल के उसके ऊपर डालेंगे सेव और ये हमारी dahi bhalla aloo dum रेडी हो गया। बहुत ही ज़बरदस्त है, लाइट ऑन स्टमक एंड बहुत ही टेस्टी है। Amazing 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 dish.
आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए और ट्राई करके कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।